नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में आज कुरहनी उपचुनाव को नतीजे आएंगे। जी हां, जो कुरहनी विधानसभा क्षेत्र का उपचुनाव हुआ था उस उपचुनाव के नतीजे आज आने वाले हैं। वोटों की गिनती शुरू होने वाली है और इससे यह पता चलेगा कि इस बार के कुरहनी विधानसभा के उपचुनाव में क्या सत्ताधारी दल जनता दल यूनाइटेड का महागठबंधन की ओर जाना और महागठबंधन का प्रत्याशी उतारना कुरहनी की जनता स्वीकारती है, या फिर भारतीय जनता पार्टी ने जो केदार गुप्ता को उम्मीदवार बनाया था तो क्या कुरहनी में फिर से कमल खिलेगा और केदार गुप्ता एक बार फिर से वहां से विधायक बनेंगे। दरअसल कुरहनी में जो उपचुनाव हुए थे उस उपचुनाव के पाँच तारीख वहां पे उपचुनाव हुआ था। उपचुनाव जो पाँच दिसंबर को वहां संपन्न हुए उसके चुनाव नतीजे आज आने वाले हैं। सुबह आठ बजे से काउंटिंग शुरू होगी। काउंटिंग के बाद जो पूरी की पूरी जो मतगणना की प्रक्रिया है वो मतगणना की प्रक्रिया में पहले घंटे के बाद एक रुझान आना शुरू हो जाएगा। तमाम जो इसके अपडेट्स है वो तो हम आपको आगे लेके बताते ही रहेंगे, लेकिन उसके पहले बताएं कि ये कुरहनी का उपचुनाव एक प्रकार से ये नीतीश की जो सरकार है उस सरकार के लिए दो हज़ार चौबीस का जो लोकसभा चुनाव है उसके पहले विधान एक कहा जाए तो सेमीफाइनल मुकाबले की भांति देखा जा रहा है। दरअसल जो अभी एक महीने पहले ही तीन दिसंबर चुनाव में जो मोकामा में चुनाव हुए थे और गोपालगंज के चुनाव हुए थे, उन चुनावों के चुनाव परिणाम में जहां मोकामा में जैसे राजद की सीट थी तो राजद की सीट बच गई थी और गोपालगंज में भाजपा की सीट थी तो भाजपा की सीट भी बच गई थी। इस बार जो जदयू वहां पे कुरहनी में उपचुनाव हो रहा है वह इसलिए खास है क्योंकि यह सीट वर्ष दो हज़ार बीस में राजद ने जीती थी और इस बार वहां पे जदयू का प्रत्याशी उतरा है महागठबंधन की ओर से। दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी इस बार केदार गुप्ता को वहां पे उम्मीदवार बना करके उतारी है। तो जदयू के मनोज कुशवाहा और भाजपा के केदार गुप्ता के बीच इस बार का जो मुकाबला हुआ है, इस मुकाबले में जीत हार का फैसला जनता के जो रुझान आएंगे, जो निर्णय है वह निर्णय अब से कुछ देर में वहां पे आ जाएगा कि इस निर्णय का असर दीर्घकालिक होगा, क्योंकि अगर जदयू के प्रत्याशी वहां पे जीत हासिल करते हैं तो एक प्रकार से यह जदयू का मनोबल बढ़ने का होगा कि हमने जो उन महागठबंधन में जाने का निर्णय लिया, यानी कि नीतीश कुमार ने एनडीए से नाता तोड़ के जो महागठबंधन में जाने का निर्णय लिया, उसके ऊपर एक प्रकार से यह जनता की मुहर हो जाएगी। लेकिन अगर कहीं फैसला उल्टा आता है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी जीतती है, तो जिस प्रकार से भाजपा लगातार कह रही है कि नीतीश कुमार ने उन्हें धोखा दिया है। नीतीश कुमार सत्ता की कुर्सी पर काबिज रहने के लिए लगातार अपने सिद्धांतों से समझौता कर रहे हैं। तो अगर कहीं वहां पे भाजपा के केदार गुप्ता चुनाव जीत जाते हैं तो उस स्थिति में यह भारतीय जनता पार्टी के मनोबल को बढ़ाने वाला रहेगा। और इन सबसे अलग दरअसल इस चुनाव में वीआईपी यानी कि विकासशील इंसान पार्टी, जिसके प्रमुख Mukesh Sahani हैं, उन्होंने वहां से Nilabh Kumar को उम्मीदवार बनाया था, तो उन्हें भी जीत का दावा किया जा रहा है। हालांकि Nilabh Kumar को जीत को लेकर के कोई भी आश्वस्त नजर नहीं आ रहा है, लेकिन जिस प्रकार से वहां पे सहनी और भूमिहार गठजोड़ यानी कि माछ भात का नारा दिया था Mukesh Sahani ने, तो उनके नारों पर जनता कितना विश्वास की है, इसका फैसला भी अगले कुछ समय में हो जाएगा और काउंटिंग की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। तो कुरहनी विधानसभा का यह जो चुनाव हुआ है, इस चुनाव के तमाम अपडेट्स के लिए जो आगे आने वाले आठ बजे से प्रक्रिया शुरू हो रही है मतगणना की, उसके बाद किस प्रकार से वोटों का रुझान किस ओर जाता है, फैसला किसके पक्ष में रहता है और इस फैसले का दीर्घकालिक परिणाम bihar की राजनीति में और तमाम जो जदयू, भाजपा और वीआईपी है उनके ऊपर क्या असर पड़ता है, उन तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए News4Nation.